लोकसभा चुनाव से पहले मायावती ने की कोई चुनावी समझौता नहीं करने की घोषणा। बहुजन समाज पार्टी सुप्रीमो मायावती ने घोषणा की है कि उनकी पार्टी आगामी लोकसभा चुनाव बिना किसी चुनाव पूर्व गठबंधन के लड़ेगी। अपने समर्थकों से बात करते हुए मायावती ने कहा कि गठबंधन बनाने में bsp का अनुभव अच्छा नहीं रहा है। बसपा सुप्रीमो ने कहा कि पार्टी लोकसभा चुनाव के बाद गठबंधन या समर्थन देने पर फैसला लेगी। इस प्रकार मायावती ने विपक्षी गठबंधन, भारतीय राष्ट्रीय विकास और समावेशी गठबंधन के साथ सीट समायोजन वार्ता पर किसी और अटकल की गुंजाइश बंद कर दी है। ये तर्क देते हुए कि बसपा 2007 में समाज के सभी वर्गों के समर्थन से उत्तर प्रदेश में सत्ता में आई थी। मायावती ने विश्वास जताया कि उनकी पार्टी लोकसभा चुनाव के बाद और मजबूत होकर उभरेगी। चुनाव पूर्व गठबंधन की उनकी आलोचना को समाजवादी पार्टी सपा से उनकी नाखुशी के रूप में देखा जा रहा है। बसपा सुप्रीमो ने इससे पहले उन्नीस सौ छियानवे की घटना को याद करते हुए सपा पर कड़ा प्रहार किया था, जब उनकी पार्टी कार्यालय में उन पर कथित तौर पर हमला किया गया था। वहीं मायावती ने भी सत्तारूढ़ भारतीय जनता पार्टी पर जमकर हमला बोला है। उन्होंने दावा किया है कि 80 करोड़ लोगों को मुफ्त राशन मुहैया कराया जाना इस बात का पर्याप्त सबूत है कि देश में आर्थिक हालात अच्छे नहीं हैं। बसपा द्वारा विपक्षी दलों के साथ गठबंधन से इनकार को राजनीतिक हलके में खासकर कांग्रेस के लिए एक झटके के रूप में देखा जा रहा है। जहां कांग्रेस बसपा के साथ गठबंधन के लिए उत्सुक थी, वहीं सपा मायावती के नेतृत्व वाले संगठन के खिलाफ खड़ी थी। उसे डर था कि अखिलेश यादव के नेतृत्व वाले गठबंधन को उत्तर प्रदेश में जगह छोड़नी पड़ सकती है। चुनाव बाद गठबंधन के विकल्प खुले रखकर मायावती ने चुनाव के बाद उभरने वाली संभावनाओं पर अपनी नजरें गड़ा दी हैं। उन्होंने ये भी कहा है कि लोकसभा चुनाव के बाद उभरने वाली स्थितियों में बसपा बाहर से समर्थन देने का फैसला कर सकती है। हालांकि मायावती के फैसले को बीजेपी में राहत की नज़र से देखा जा रहा है। बीजेपी को आशंका थी कि उत्तर प्रदेश से सीधा मुकाबला पार्टी के लिए चुनौतीपूर्ण हो सकता था। संयोगवश भाजपा यूपी में त्रिकोणीय मुकाबला पसंद करती है। 2014 में त्रिकोणीय मुकाबले में बीजेपी ने कुल 80 लोकसभा सीटों में से इकहत्तर सीटें जीती थीं। हालांकि 2019 के चुनाव में भाजपा केवल बासठ लोकसभा सीटें जीत सकी, जब बसपा विपक्षी गठबंधन का हिस्सा थी।